लालूयादव ने सीबीआई जांच का विरोध किया। उन्होंने कहा कि मैंने एक जांच कमेटी का गठन कर दिया है और जांच कमेटी में कौन लोग थे, तो जो घोटाले में शामिल थे, जो बाद में जो लोग जेल गए वही लोग जांच कमेटी के सदस्य थे। अगर पटना उच्च न्यायालय ने मामले की मॉनिटरिंग नहीं की होती तो लालू जी कब इस मामले को रफा दफा कर दिया। लेकिन एक बिहार में कहावत है, बोया पेड़ बबूल का तो आम कहाँ से हो, जैसा किया वैसा आपको भरना पड़ रहा है। तो देखिए, पुख्ता सबूत है तो कोई कोर्ट बचा नहीं सकता। ये तो एक पॉलिटिकल बयानबाजी है, फंसा दिया गया। किसने फंसाया भाई? बिहार के पशुपालन मंत्री को जेल जाना पड़ा और ये हालत होगी कि कोई पशुपालन मंत्री नहीं बनना चाहता। तो बिहार को एक अंधेरे में धकेल दिया लालूयादव ने। अंधकार का 15 साल था तो मजा लूटते रहे, जेल में रहते हुए भी आ गए सर्किट हाउस में। कल भी जब वहाँ गए तो मजमा लगा हुआ था सर्किट हाउस में।
राष्ट्रीय जनता दल के सुप्रीमो Lalu Prasad Yadav समेत 99 आरोपियों को सीबीआई की एक विशेष अदालत में चारा घोटाले के एक मामले में मंगलवार यानी आज उपस्थित होना था। अब तक झारखंड में जिन 5 मामलों में लालूयादव के खिलाफ सुनवाई हुई है, लंबे इंतजार के बाद 950 करोड़ के चारा घोटाले के सबसे बड़े डोरंडा कोषागार से 139.35 करोड़ के गबन के मामले में दोषी करार हो गए हैं आज। मगर इस पर अब राजनीतिक चुटकियां भी शुरू हो गई है। बिहार में भाजपा के वरिष्ठ नेता और राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी ने कहा कि वे खुश हैं कि जिन्होंने बिहार को लूटा उन्हें अब इस उम्र में सजा मिल रही है। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री राष्ट्रीय जनता दल के प्रमुख Lalu Prasad Yadav को झारखंड में सीबीआई की विशेष अदालत ने चारा घोटाले के 5वें मामले में भी दोषी ठहराया है और आज उन्हें जेल भेज दिया। अब इस मामले में सुशील मोदी ने जो बयान दिया है हम उसे भी दिखाएंगे, मगर उससे पहले बता दें कि इस मामले में सजा की घोषणा 21 फरवरी को की जाएगी। हालांकि अदालत ने जगदीश शर्मा समेत 33 दोषियों को आज सजा सुना दी है। इन्हें 3 साल तक की सजा सुनाई गई है। सुशील कुमार मोदी ने कहा कि हम लोग ही इस मामले को सामने लेकर आए थे। हमने पटना के हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया था और सीबीआई जांच की मांग की थी। मैं खुश हूं कि जिन्होंने बिहार को लूटा उन्हें सजा दी जा रही है। उन्होंने कहा कि लालूयादव अब बिहार की राजनीति में एकमात्र प्रासंगिक नहीं है। सुशील कुमार मोदी बिहार के उप मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं, लेकिन 2020 में बिहार विधानसभा का चुनाव होने के बाद पार्टी ने उन्हें राज्यसभा भेजने का फैसला किया। उनकी जगह तारकिशोर प्रसाद और रेणु देवी को बीजेपी ने अपने कोटे से उप मुख्यमंत्री बनाया है। लालूयादव को चारा घोटाले के 4 अन्य मामलों में पहले ही दोषी ठहराया जा चुका है। यह मामला करीब 3 दशक पुराना है। सीबीआई ने इस मामले में 64 केस दर्ज किए थे और लालूयादव के नाम इनमें से 6 मुकदमों में था।
इनमें से 5 केस बिहार विभाजन के बाद झारखंड में ट्रांसफर हो गए थे। अपने फेसबुक पर सुशील कुमार मोदी एक वीडियो पोस्ट करते हुए क्या कहते हैं, आप भी सुनिए।
एक कहावत है, जैसी करनी वैसी भरनी, बोया पेड़ बबूल का तो आम कहाँ से होए। देखिए, लालूयादव ने सत्ता में रहते हुए जिस तरह से गरीबों को लूटने का काम किया, उसी का परिणाम है कि पांचवा मामला जिसमें उनको सजा हुई है। और ये जो डोरंडा ट्रेजरीज के घोटाले का मामला है, 136 करोड़ रुपए का ये मामला है। ये 136 करोड़ उस जमाने का है, आज से अगर उसको जोड़े तो आज उसकी कीमत करीब 765 करोड़ रुपए होगी। और ये जो कहते हैं कि राजनीतिक विद्वेष से मुझे फंसा दिया गया, तो लालू जी ये पांचवा मामला जिसमें कोर्ट ने आपको दोषी करार दिया है। और आप तो स्वयं रेल मंत्री थे जब ये मामला चल रहा था, और चार्जशीट फाइल किसके राज में हुआ? जब देवगौड़ा देश के प्रधानमंत्री थे उस समय आपके ऊपर इस मामले में चार्जशीट फाइल हुआ। किदवई साहब बिहार के राज्यपाल थे जब उन्होंने आदेश दिया एफआईआर दर्ज करने का, और अगर इनका वश चलता तो मामले को इन्होंने रफा दफा कर दिया होता। ये तो पटना हाईकोर्ट ने सीबीआई जांच का आदेश दिया, और अगर हम लोग पीआईएल दाखिल नहीं किए होते तो मामला रफा दफा हो गया होता। इन लोगों ने तो एक जांच कमेटी बनाकर पूरे मामले को रफा दफा करने का पूरा प्रयास किया, लेकिन पटना हाईकोर्ट ने जब सीबीआई जांच का आदेश दिया तो लालू जी इसके खिलाफ में सुप्रीम कोर्ट चले गए, और सुप्रीम कोर्ट ने न केवल सीबीआई जांच को बहाल रखा बल्कि कहा कि पटना हाईकोर्ट इसके मॉनिटरिंग करेगा। अगर डॉक्टर AK विश्वास जैसे सीबीआई के पदाधिकारी नहीं होते, राकेश अस्थाना नहीं होते जब भी।